भागलपूर में बाल के पानी ने ट्रेन के आवाजाही को रोग दिया है भागलपूर से कालगाव रेल खंड पर सबावर के आगे एवा ममलखा रेलवे इस्टेसन के बीच रेल पट्री द्धस गई है पट्री के नीचे से बाल का पानी बहने लगा है नतिजा भागलपूर का रेल समपर के सिर्फ बाका और दुमका रेल खंड के माध्यम से ही भोब पा रहा है वही कई ट्रेनों को कैंसिल किया गया है और कई ट्रेन के रूट में तबदी लीकी गई है वहीं बिना जानकारी के इस्टेशन पहुँच रहे हैं परिचालन जो है बाका और क्यूल के रास्ते किया जाराट समय बदल दिया गया है और रूट जो है डावर्ट कर दिया गया है जिसके बाद और भी कई ट्रेने जो है उसके ट्रेन के परिचालन को रद कर दिया गया है जिसमें से राजन नगर बाका इंटर सीटी स्पेसल है सा जमालपूर प्रफुर क्यों प्रफुर को रट कर दिया गया है वह कर दिया गया है वहाइड किया गया है अप भरका एक्सप्रेस को भाया कत्यार पतना चलाया जारा है साथी हावरा जमालपूर एक्सपेस को भाया रामपूर हट दुमका के रास्ते चलाय जा रहा है और राची बरनांचल एक्सपेस भाया दुमका रामपूर हट के रास्ते से चलाय जा रहा है साथी साथ मालदा आनंद बिहार निव फरका एक्सपेस भाया का टिहार बरोनी 17 अगस्त के बाद से जो इसका ट्रेन का जो रूट डावर्ट कर दिया गया है वहीं बता दें कि इधर जो भागलपूर से कहलगाउं का जो रूट था उस पर भी पानी चर गया है लैलक ममलखा के पास ब्रीज नंबर 144 एके गाडर तक पानी पहुच गया है जिसके बाद उस रूट के ट्रेन के परिचालन को भी रोग दिया गया है कहलगाउं साहिब गंस तक जमालपूर से जो है कहलगाउं से साहिब गंस तक जो ट्रेन है वो बंद हो गई है यात्री जो यहां पर आप देख सकते हैं इस्टेशन पड़िशर कम पर गया है यात्रियों से यह हजार हजार के यह लएत्रिये हैं पढंगो पाथ और यात्री जो ना बहूरा जाना है परिशानी तो हो रही है। काफी परिशानी हो रही है। समय भी ज़्यादा लगए। माल्दा लगए। थी वो भी कैंसील हो गई। टिगर भी ऐसे चली गई। रिफान भी पैसा नहीं आया। बिल्कुल जयसा कि इनका कहना है समय भी बतल दिया गया और परिशानी तो काफी हो रही है क्योंकि ट्रेनों के परिशालन को जो है रूट का डावर्ट कर दिया गया है अश्वनी कुमार पिग न्यूज भागलपूर